आगच्छन्तु विद्यार्थिनः प्रत्यान पठामः और प्रत्ययों में भी हम किसकी चर्चा कर रहे हैं? कृदंत प्रत्ययों की बच्चों। और अब तक भाग छह का हम अध्ययन कर चुके हैं। आइए सातवां भाग देखते हैं। सप्तम भाग अस्ति अस्माकं तुमुन प्रत्यय को लेकर हम आपके सामने प्रस्तुत हैं। तुमुन के लिए के अर्थ में प्रयोग होता है। आइए देखते हैं तुमुन प्रत्ययों का प्रयोग हिंदी भाषा के को अथवा के लिए इस अर्थ में प्रयुक्त होता है बच्चों। तुमुन प्रत्यय से जो तुमुन है ना, इस प्रत्यय का क्या बचता है? तुम। क्या बचता है? तुम। और उन जो है उ और न, यानी इन दोनों की क्या हो जाती है? एक संज्ञा हो जाती है और इसका लोप हो जा होता है और इसका शेष क्या बचता है? तुम शेष रहता है बच्चों। तुमुन प्रत्यान शब्द क्या होते हैं? अवयव होते हैं, अवयव हो जाते हैं। यानी सदृश लिंगेशु सर्वासु विभक्तिषु सर्वा सर्वेषु वचनेषु यन्न वेति तदव्ययम, यानी इसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। सभी विभक्तियों में, सभी वचनों में और सभी लिंगों में इन शब्दों के रूप नहीं चलते हैं। उदाहरण के लिए जैसे रामः संस्कृतम, अब यहां पठ में तुमुन प्रत्यय जोड़ेंगे, पठ में तुमुन प्रत्यय यदि हम जोड़ेंगे बच्चों, पठ प्लस तुमुन, पठ प्लस तुमुन, और तुम पठ का क्या बचेगा? पठे, तुम का क्या बचेगा? तुम, और एक इट का आगम होकर के रूप बनता है पठितुम, यानी पढ़ने के लिए, पढ़ने के लिए राम है संस्कृतम पठितुम गच्छति, राम संस्कृत पढ़ने के लिए जाता है। उसी प्रकार से सीता भ्रमितुम उद्यानम याति, और भ्रम में तुमुन प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? भ्रमितुम, उद्यान को जाती है। उसी प्रकार से मोहना कथाम श्रोतुम तीव्रम धावती, यानी मोहन कथा सुनने के लिए तेज दौड़ता है, तो श्रोतुम यानी श्रु में तुमन प्रत्यय जोड़ेंगे तो श्रोतुम। उसी प्रकार से गणेश भोजनम खादितुम, यानी खाद में तुमन प्रत्यय जोड़ेंगे तो खादितुम, भोजनालयम पश्यति, भोजनालय को में देखता है। अब बच्चों जैसे समझो, अद में यदि हम तुमुन प्रत्यय जोड़ते हैं, अद में क्या जोड़ते हैं? तुमुन प्रत्यय, तो क्या बनेगा? अत्तुम। क्या बनेगा? अत्तुम। यहां द का त हो गया तुम। उसी प्रकार से अर्च में तुमुन जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? अर्चितुम। बहुत सरल है। आप में तुमन जोड़ेंगे आप तुम। उसी प्रकार से खाद में तुमन जोड़ेंगे खादी तुम। चल में तुमन जोड़ेंगे तो चली तुम। गर्ज में तुमन जोड़ेंगे, तुम बचता है बच्चों इसका ना, ये ध्यान रखना है। गर्ज में तुमन जोड़ेंगे तो गर्जी तुम। चुर में तुमन जोड़ेंगे तो चोरई तुम। उसी प्रकार से छिद में तुमन जोड़ेंगे तो छेद तुम। त्यज में तुमन जोड़ेंगे तो त्यक तुम। क्री में तुमन जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? क्रेतुम। क्रीड में तुमन जोड़ेंगे तो क्रीडितुम। खन में तुमन जोड़ेंगे तो खनितुम। गण में तुमन जोड़ेंगे तो गणयितुम। गम में तुमन जोड़ेंगे तो गंतुम। गई में तुमन जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? गातुम।
जी में तुमुन जोड़ेंगे तो जेतुम, ज्ञा में तुमुन जोड़ेंगे तो ज्ञातुम, जन में तुमुन जोड़ेंगे तो जनितुम, अर्चितुम यानी अर्चा के लिए, खाने के लिए, चलने के लिए, गर्जने के लिए, चोरने के लिए, तो इस प्रकार के इसके अर्थ को या के लिए के अर्थ में होते हैं। उसी प्रकार से दा में तुमुन जोड़ेंगे तो दातुम यानी देने के लिए, धाव में तुमुन जोड़ेंगे तो दौड़ने के लिए, भू में तुमुन जोड़ेंगे तो भवितुम हो गया, ब्रह्म में तुमुन जोड़ेंगे तो भ्रमितुम हो गया। उसी प्रकार से स्ता में तुमुन जोड़ेंगे तो स्तातुम हो गया, शुरू में तुमुन जोड़ेंगे तो श्रोतुम हो गया, शी में तुमुन जोड़ेंगे तो शहीतुम हो गया। उसी प्रकार से स्ना में तुमुन जोड़ेंगे तो स्नातुम हो गया। उसी प्रकार से हस में तुमुन जोड़ेंगे तो हसीतुम हो गया। द्रस में तुमुन जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? द्रष्टुम बनेगा बच्चों। उसी प्रकार से प्रच्छ में तुमुन जोड़ेंगे तो प्रष्टुम यानी पूछने के लिए, नम में तुमुन जोड़ेंगे तो नंतुम, नी में तुमुन जोड़ेंगे तो नेतुम बनेगा ले जाने के लिए, पच में तुमुन जोड़ेंगे तो पकतुम यानी पकाने के लिए, पठ में तुमुन जोड़ेंगे तो पठितुम हो गया। उसी प्रकार से पा में तुमुन जोड़ेंगे पातुम हो गया, इक्ष में तुमुन जोड़ेंगे तो इक्षितुम हो गया, कथ में तुमुन जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? कथयितुम हो गया यानी कहने के लिए, कंप में तुमुन जोड़ेंगे तो कंपितुम हो गया, क्री में तुमुन जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? कर्तुम हो गया, करने के लिए। तो इस प्रकार से बच्चों हमारा ये तुमुन प्रत्यय में तुम शेष बचता है और तुमुन प्रत्यय से युक्त शब्द अव्यय हो जाते हैं और के लिए या को अर्थ में इसका प्रयोग होता है। तो ये भाग आपके तुमुन प्रत्यय वाला जो जो भी उदाहरण आपने देखे वो आपके अच्छे से समझ में आए होंगे। इसी आशा के साथ में हम अगले प्रत्ययों के साथ में फिर मिलते हैं। धन्यवाद, नमो नमः।